हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब and welcome back to my channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ झटपट बन जाने वाली पन बिरयानी की रेसिपी, जो कि हम इजी वे में बनाएँगे, जिसमें टाइम भी कम लगेगा और स्वाद भी बहुत ही यम आएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे दो गिलास चावल ले रही हूँ। आप कोई भी चावल ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो भी पुलाव या फिर बिरयानी वाला चावल आता है बासमती, वो लिया है। अब हम प्याज को कट कर लेते हैं और इसे अच्छी तरह से मसल मसल के जितना भी मतलब फाक होता है उसे अलग अलग कर लेते हैं। अब हम मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अदरक लिया है, उसे हम ग्राइंड करेंगे। अदरक, लहसुन और थोड़ा सा प्याज को एक में डाल करके थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे ग्राइंड करेंगे और साथ ही में डालेंगे थोड़ा सा टमाटर। थोड़ा सा क्या, एक टमाटर डालना है। तो ये देखिए अच्छी तरह से प्योरे बन चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। और यहाँ पे मैंने कुछ मसाला लिया है। सबसे पहले है तेज़पत्ता, Garam masala, आधा चम्मच आधा चम्मच मिर्च और आधा चम्मच jeera powder है। आधी चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे। यहाँ पे मैंने खड़ा जीरा लिया है। मैंने यहाँ पे वन फोर्थ teaspoon जो है वो गोलकी पाउडर लिया है और थोड़ा सा खड़ा मसाला है, जैसे गोलकी और इलायची हो गई, वो लिया है मैंने यहाँ पे। ये देखिए प्याज, ये प्योरे जो हमने बनाया था, साथ ही में चावल को अच्छी तरह से धो दिया है। अब हम सबसे पहले chicken को धो लेंगे अच्छी तरह से और उसमें जो भी मसाला हमने लिया था वो ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हल्दी पाउडर डालेंगे, मिर्च पाउडर, jeera powder, Garam masala और थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक आप स्वाद अनुसार डालिएगा। ये देखिए सारे मसाले को अच्छी तरह से डाल करके हम chicken को मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास दही है तो दही भी डाल सकते हैं, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे झटपट बनने वाली जो बिरयानी होती है वो बना रही हूँ और जो भी हमने मसाला ग्राइंड किया था वो हम थोड़ा सा डालेंगे। बिना दही और बिना अलग-अलग बनाए भी बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी आप बिरयानी बना सकते हैं। तो बस मैं वही प्रोसेस आपको बता रही हूँ। ये देखिए अच्छी तरह से chicken को मिक्स कर देना है और आधे घंटे पंद्रह मिनट हो सके तो आप इसे marinate करने के लिए रख सकते हैं। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा तो आप हाफ एन आवर भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे बस दस पंद्रह मिनट रखा था। chicken को बस थोड़ा सा marinate कर देना है। आप चाहे तो इसमें नींबू भी डाल सकते हैं।
अब हम एक कढ़ाई में तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। उसमें जो प्याज हमने चॉप करके रखा था उसे भून लेंगे और प्याज को जो है वो गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। आप धीमे आंच में प्याज को भूनिएगा तो वो अच्छी तरह से ब्राउन हो जाएँगे। बस इसे जलाना नहीं है, बस ब्राउन कलर करना है। ये देखिए आप इसे हिलाते हिलाते थोड़ी देर तक चलाते रहिए, स्टीर करते रहिएगा, बहुत ही अच्छी तरह से प्याज भून जाएँगे। आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो कितना अच्छा सा आ गया है। तो अब हम इसे निकाल देते हैं। बस आपको इस तरह से प्याज को भून लेना है।
तो प्याज भूनने समय आपको जो फ्लेम है वो मीडियम में रखना है। अगर आप हाई में भूनोगे तो प्याज जो है वो जल जाएगा। तो ये देखिए प्याज अच्छी तरह से भून चुका है। अब ये जो तेल गरम था उसमें हम डालेंगे जीरा, तेज़पत्ता, इलायची, जो भी खड़ा मसाला में हमने लिया था वो डालेंगे और साथ ही में जो मसाला को ग्राइंड कर दिया था वो भी डाल देंगे। और जितना भी हमने जो पाउडर वाला मसाला लिया था जो chicken में मिक्स करने के बाद बच गया था वो सारा हम इसमें मसाले में मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर तक इसे भून लेंगे। पाँच से दस मिनट तक आपको मसाले को अच्छी तरह से भून लेना है। सारा प्रोसेस जो है गाइस वो मीडियम फ्लेम में ही करिएगा, इससे अच्छी तरह से मसाले भी भुन जाएंगे और स्वाद भी बहुत अच्छा आएगा। तो मैंने यहाँ पे Kasturi methi थोड़ा सा डाला है। आप देख सकते हैं जो भी तेल है कितने अच्छे तरह से ऊपर आ गया, छला गया, मतलब मसाला जो है वो भुन चुके हैं। तो पाँच दस मिनट तक आपको बस मीडियम फ्लेम में इसी तरह से उसको भूनते रहना है और थोड़ा थोड़ा स्टीर करते रहना है। तो मसाला भुन जाने के बाद अब हम इसमें जो भी marinated chicken था वो ऐड कर देंगे। अब सारा chicken को आप एक साथ ऐड कर दीजिए इसमें। मसाला बहुत ही अच्छी तरह से भुन चुका है, आप देख सकते हो जो भी तेल था ऊपर छला गया, मतलब मसाले अच्छी तरह से कुक हो चुका है। अब हम chicken जो है सारे मिक्स कर देंगे इसी में और chicken को अब हम पाँच मिनट तक भून लेंगे। एक बार chicken अगर कुक हो गया ना गाइस तो उसके बाद बिरयानी बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो बस आपको chicken जो है वो भूनना है, थोड़ा सा कुक करना है। तो आप इसे ढक करके पाँच मिनट तक कुक कर लीजिएगा। ये देखिए पाँच मिनट बाद कितनी अच्छी तरह से chicken जो है वो कुक हो चुका है, भुना चुका था। अब हम जो हमने जो चावल धो कर रखा था उसे हम इसमें डालेंगे। चावल को भिगो कर नहीं रखना है वरना चावल टूट जाएंगे। चावल को बस पानी से दो पानी धो देना है। अब हमने जो प्याज को भुना था उसे हम इसके ऊपर से अच्छी तरह से सजा देंगे। ये देखिए इस तरह से पहले चावल डालना है chicken के ऊपर, उसके बाद प्याज डालना है। ये प्याज डालने के बाद मैंने यहाँ पे घी डाला, आप चाहे तो बटर भी डाल सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे होममेड जो घी होता है वो डाला है और उसकी रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पर शेयर की है। अगर आपको होममेड घी की रेसिपी चाहिए तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हो, मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी डालूंगी, बस चावल को डूबने तक आपको इसमें पानी डालना है, ओवर पानी नहीं डालना है वरना जो है चावल जो है वो ज़्यादा कुक हो जाएगा और फिर टूटने लगेगा। ये देखिए बस जो चावल डूबने तक हम इसमें पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पे एक ग्लास जो है वो पानी डाला है। अब हम इसे कुक ढक करके कुक कर लेंगे। ये देखिए आप दो तीन मिनट बाद इसे उठा करके देख लीजिएगा, बहुत ही अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। और जो भी चावल और chicken तो पहले से ही कुक हो चुका था, सीज चुका था, चावल भी बहुत ही अच्छी तरह से कुक हो जाएंगे और सीज जाएंगे।
तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी इजी और बहुत ही यम बिरयानी की रेसिपी। आप चाहे तो इसे धनिया पत्ता से गार्निश कर सकते हैं, नींबू डाल सकते हो या फिर प्याज के साथ आप खा सकते हो। तो मैंने बहुत ही सिंपल वाली रेसिपी आपके साथ शेयर की है। आई होप आपको अच्छी लगी होगी और मैं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। आप एक बार रेसिपी को ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट बहुत ही अच्छी लगेगी। आप इसे रायता के साथ एंजॉय कर सकते हैं, प्याज के साथ एंजॉय कर सकते हो। एक्चुअली हम रायता बना नहीं पाए थे, इसलिए हम साइड में नहीं रख पाए। इस बस मुझे यहाँ पे सिंपल सी ये बिरयानी की रेसिपी आपके साथ शेयर करनी थी, वो मैं बस यहाँ पे शेयर कर रही थी और बहुत ही यम बनी थी। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो गाइस चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।